आद कि इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं Infosys Stock के बारे में Overall IT सेक्टर में आज एक Pullback देखने को मिला है और ये एक बड़ी खबर Infosys Shareholder के लिए ले करके आई है कि Nomura ने सभी IT Stock जितने भी Stock हैं उसको Downgrade किया है Except Infosys और Tech महिंदरा को Infosys का Target अभी भी हलांकि 16% Downgrade ही किया है लेकिन फिर भी जो Current Market Price है उससे ज्यादा और 1720 के Target देखने को मिल रहे है Overall Infosys Stock में देखेंगे तो आज के Trading Session में एक Strong Pullback आते वे दिखा है और Short Term Trader के लिए 1430 का Stop Loss का Previous Closing से 7 रुपया उपर 1430 के Stop Loss को लगा करके 1550 तक के Target के लिए बाइंग कर सकते हैं जिस परकार से Nifty में भी एक Strong Pullback दिखा है और अगर यहां Sustain करता है अगर यह 1440 के Price को Sustain करती है तो 1550 तक के Label दिख सकते हैं एक Small Stop Loss के साथ इस Stockman Short Term में टेडिंग किया जा सकता है अगर 1400 नीचे की Closing देती है तो यह Target Price Invalid है और Long Term के लिए अगर Invested है तो इस समय Average Out करने से बचे अगर 1300 के आस पास का Price अगले 3-4-5 महिने भी मिलता है तो Average करने के लिए Golden Opportunity होगी और Fresh Buying इस समय Short Term Prospective से किया जा क्वादाने के लिए Θ defines एओआ दुर समय क्वारी थिर सकता है